Hello everyone, welcome back to my channel exam success mantra. और आज हम D EL.ED 2nd year की यूनिट सेकंड लेने वाले हैं। यूनिट सेकंड में आज हम जानेंगे सर्जन, सृजनात्मकता, Creativity, या इसी को बोलते हैं सृजनशील। ठीक है, क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। सृजनात्मकता, सृजनशीलता का क्या अर्थ है। उसके आगे पूछा गया है कि इसकी विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल हर पैटर्न में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। कभी आठ नंबर में किसी को, आप जानते हैं D EL.ED में चार पेपर बनते हैं, सेकेंड ईयर में तो आप जान ही चुके होंगे, ठीक है, ए बी सी डी चार सेट बनते हैं। हर सेट में क्वेश्चन डाला जाता है, किसी में आठ नंबर में डाला गया होगा, किसी में चार, किसी में आपके, जो छोटा क्वेश्चन होता है पाँच नंबर वाले में डाला गया होगा, और यहाँ कहीं पे आपको एक या दो नंबर में, दो नंबर में आपको ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, कभी इसका अर्थ पूछ लिया जाता है, कई बार इसकी विशेषताएं पूछी जाती हैं। आठ नंबर में होता है तो हो सकता है दोनों साथ में पूछी जाए, तो आपको ध्यान से देखना है कि इसके आंसर हमें कैसे लिखना है, है क्या। ठीक है, बुक्स में बहुत ज़्यादा दिया होता है, हमें अपने अकॉर्डिंग जो हमें सटीक लगती हैं वो चीज़ें लिखनी होती हैं। ये नहीं कि पूरी बुक छाप के आगे, इतना टाइम भी नहीं होता है। वर्ड लिमिट होती है, कई बच्चों को लगता है हम ज़्यादा लिखेंगे तो ज़्यादा नंबर आएंगे, नहीं नहीं बेटा, वर्ड लिमिट होती है इसीलिए लिए दी जाती है ताकि बच्चे का वहाँ पे देखा जाता है कि वो अपने इतने वर्ड में अपनी बात को पूरी तरह से कैसे लिखता है, पूरी तरह से समझा पा रहा है, नहीं समझा पा रहा है। ठीक है, वरना क्या ज़रूरत है वर्ड लिमिट देने की। आ रही बात समझ में? ऐसा नहीं है कि आपको पूरा पेपर पूरी बुक छाप के आनी है, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा आप। चलो ठीक है, बात बहुत होगी, आगे चलते हैं। सृजनशीलता या सृजनात्मकता की बात करें तो हम देखते हैं कि जो हमारी सृजनशीलता है, एक सेकेंड, जो सृजनात्मकता है या सृजनशीलता है वो दो शब्दों से मिलकर बनी हुई है, सर्जन और दूसरी शीलता। ठीक है, सृजनशीलता को अगर हम तोड़ दें तो ये दो शब्दों से मिली है, एक सर्जन दूसरी है शीलता। सर्जन करना, जैसे बोलते सृष्टि का सर्जन किया है भगवान ने, जिस भी भगवान को कोई मानता होगा उसने सृष्टि के, सृष्टि का सर्जन किया। सर्जन करना मतलब बनाना किसी चीज़ को, तो यहाँ पे भी सर्जन का अर्थ वही है। इसका अगर शाब्दिक अर्थ लें, सर्जन का मतलब होता है बनाना या निर्माण करना या बनाना या सर्जन करना, किसका, किसी भी चीज़ का। ठीक है, और वहाँ शीलता का अर्थ हो जाता है उसका प्रयोग करना या क्षमता या कौशल, यानी कि जो चीज़ बनाई गई है उसका प्रयोग करना, किसी नई चीज़ को बनाने की क्षमता या किसी नई चीज़ को बनाने की जो कौशल है उसको सृजनशील या सर्जन, सृजनात्मकता कहते हैं। ठीक है, बोलते हैं ना ये बच्चा बहुत क्रिएटिव है, जैसे नए ड्राइंग बनाने बैठा, कोई नई नई चीज़ें बना रहा है, कोई खिलौना है उसको तोड़ जोड़ के नई चीज़ बना दी। जब बच्चा छोटा होता है कोई नई चीज़, कुछ समस्या को कोई नए तरीके से सॉल्व कर दिया, बोला जनरली भी बोला जाता है कि ये बहुत क्रिएटिव है। तो क्रिएटिव, क्रिएटिव होना, सृजनशीलता वही है जब हम किसी चीज़ को नए तरीके से करते हैं तो वो क्या है, हमारी सृजनशीलता है। ठीक है, देख लेते हैं इस प्रकार सृजनशीलता का शाब्दिक अर्थ है। शाब्दिक अर्थ की बात करें, जो शब्द है उसका अर्थ है सर्जन, सर्जित, निर्मित, तथा कुछ बनाने की योग्यता या क्षमता। सृजनशीलता का अर्थ क्या? सर्जित करना, निर्मित करना या कुछ बनाने की योग्यता या क्षमता को ही सृजनशीलता कहते हैं। लेकिन जब हम इसकी बात साइकोलॉजी में करते हैं या हम शिक्षा के क्षेत्र में करते हैं तो हम इसे थोड़ा मॉडिफाई करके इसको इसको व्यक्त करते हैं या थोड़ा मॉडिफाई करके इसको बताते हैं, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान तथा शिक्षा के क्षेत्र में सृजनशीलता विशेष रूप से प्रयुक्त की जाती है। कैसे? कुछ मौलिक, मौलिक का मतलब क्या होता है? ओरिजिनल, है ना। ऐसा नहीं है कि किसी का देखा और वैसे ही बता दे तो हम बोलेंगे ये सृजनशीलता है, ये कुछ नया नहीं। सृजनशीलता में क्या होती है? कुछ मौलिक, ओरिजिनल होता है, नवीन, नया होता है, परंपरा से हटकर जो हमेशा चला आ रहा है उससे हटकर कुछ नया कर दिया, कुछ नए तरीके से चीज़ को कर दी, उपयोगी होनी चाहिए वो चीज़। मितव्ययी, मितव्ययी में कम खर्चीली होने, ऐसे ना बहुत ज़्यादा महंगी है, हर किसी के पहुंच में ही नहीं, अधिकांश लोगों के पहुंच में ही नहीं, तो ऐसा भी नहीं। बचत के साथ हम उस, उस चीज़ में बचा, टाइम बचा पा रहे हैं, पैसा बचा पा रहे हैं किसी भी तरीके से, ठीक है। बचत के साथ निर्मित या सृजित कर, करके व्यक्त करने, निर्मित करना या सृजित करना, उसके बाद उसे व्यक्त करना, उसे प्रस्तुत प्रस्तुत करना या उसके बारे में चिंतन करना, उसके बारे में सोच सोच पाने की जो क्षमता या योग्यता है उसी को क्या कहते हैं? सृजनशीलता कहते हैं। तो मतलब शिक्षा के क्षेत्र में या मनोविज्ञान के क्षेत्र में हम इसको थोड़ा सा क्या कर देते हैं, मॉडिफाई कर लेते हैं। अर्थ की बात करें हैं तो हमारे अर्थ जो होते हैं बिना परिभाषा के कभी भी पूरे नहीं होते। हाँ, साइकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जब हम शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, बिना डेफिनेशन के हमारा कभी भी आंसर पूरा नहीं होता है। तो हमेशा क्वेश्चन कोशिश करिए जब भी आप आंसर लिखिए तो एक परिभाषा डालने की कोशिश करिए, ठीक है। चलो देख लेते हैं पहली परिभाषा। पहली परिभाषा है आइजेक और उनके साथियों के अनुसार। आइजेक ने क्या कहा सृजनशीलता के बारे में? उन्होंने कहा सृजनात्मक बालक में वह सृजनात्मकता बालक में वह योग्यता। सृजनात्मकता क्या है? बालक की योग्यता है। कौन सी योग्यता? जिसके द्वारा वह नए संबंधों का ज्ञान होता है, जिसके द्वारा उसे नए संबंधों का ज्ञान, नए संबंध मतलब ऐसा नहीं ये मेरी चाची है ताई है, नए संबंध मतलब कोई समस्या और समाधान है, उसके बीच में समस्या का समाधान कैसे होगा, उसके बीच में जो नया कुछ नया ढूंढ निकालना, ठीक है। कोई नई परंपरागत चीज़ आ रही है उसमें कुछ नया ढूंढ निकालना, तो वो उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे तक, ठीक है। नए संबंधों का ज्ञान होता है तथा उसके उसके जो चिंतन है, जो सोचता है जिस प्रकार से, उसमें क्या परंपरागत प्रतिमानों जो पुराने कॉन्सेप्ट है उससे हटकर कुछ असाधारण जो नॉर्मली नहीं होते, एकदम नया हो, वैसे विचार उसके माइंड में होने चाहिए। कुछ नए, किसी भी तरीके को नए तरीके से, किसी भी चीज़ को नए तरीके से सोचता है, नए तरीके से प्रस्तुत करता है, तो वो क्या है, उसकी सृजनशीलता है। ये बात आइजेक ने कह, कही है, ठीक है। इससे हमें क्या पता चलता है इस डेफिनेशन से? अतः नए एवं मौलिक विचारों, क्रियाओं, कल्पनाओं और आविष्कारों की योग्यता को सृजनशीलता कहते हैं या सृजनात्मकता कहते हैं। इस डेफिनेशन से हम पता चले कुछ भी नया हो, मौलिक विचार हो, क्रियाएं हो या कल्पना हो, या हम कुछ आविष्कार करने की जो हमारे पास योग्यता, नए सोचने की, नई क्रियाएं करने की, नई कल्पना करने की या नए आविष्कार करने की जो हमारे पास योग्यता होती है उसको ही सृजनात्मकता कहते हैं। ठीक है, अगली डेफिनेशन है स्किनर के अनुसार। स्किनर ने कहा है कि सृजनशील विचारक वो होते हैं, मतलब सृजनशील व्यक्ति वो होते हैं जो नए क्षेत्र की खोज करते, कुछ नया क्षेत्र ढूंढे, नए क्षेत्र मतलब कोई नई जगह नहीं, कोई नया सम, समाधान ढूंढ ले, कोई नई चीज़ ढूंढ ले। जैसे पहली बार मोबाइल ढूंढा गया तो जो पहली बार ढूंढा ढूंढा गया तो उसे क्या कहेंगे, नया क्षेत्र। पहली बार टीवी आया होगा तो वो नया क्षेत्र। ठीक है, नया अवलोकन करे, वही चीज़ को सब लोग देख रहे हैं लेकिन उसमें उसके देखने के तरीका ऐसा है कुछ नई चीज़ उसमें से निकाल रही है। जैसे कोई माना सामने पेड़ है, ठीक है, पेड़ है तो सब देख रहे हैं हाँ इसमें पत्ती लगी हुई, फूल लगी हुई, लेकिन उसने उसमें इतने बारीकी से देखा, अच्छा ये सूख रहा है, इसमें कुछ कीड़ा लगा हुआ है, तो वो क्या एक नया अवलोकन हो गया, अलग तरीके से देखने की क्षमता होगी। ठीक है, या उसमें कुछ प्रॉब्लम थी उसके समाधान करने की उसने सम कि अरे ये प्रॉब्लम है इसका समाधान कैसे होगा, तो उसने समाधान उस पेड़ में देख के ही ढूंढा, तो वो क्या उसका नया अवलोकन हो गया। अवलोकन मतलब देखना होता है। ठीक है, नवीन भविष्यवाणी, और उसके अपनी नवीन भविष्यवाणी कब करेगा, जब वो नई खोज करेगा तो नवीन भविष्यवाणी करते करते हैं। नए मतलब हम सृजनशील व्यक्ति उनको कहेंगे जो नए नए क्षेत्र की खोज करते हैं, नया अवलोकन करते हैं, नई भविष्यवाणी करते हैं तथा नए नए निष्कर्ष निकालते हैं, वो क्या होते हैं, सृजनशील व्यक्ति होते हैं। ठीक है, तो यहीं पे जो है मैं लेक्चर को कंप्लीट कर रही हूँ। हमने अभी सिर्फ इस क्वेश्चन में जो हमें क्वेश्चन पूछा गया है इसमें सिर्फ हमने अर्थ को जाना है। अगले लेक्चर में हम इसकी विशेषताओं को जानेंगे। मैं लेक्चर कंप्लीट बंद इसलिए कर रही हूँ यहाँ पे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, आप लोग कहते हैं कि वीडियो बहुत लंबी हो रही है, तो इसलिए मैं इसको छोटी रख रही हूँ। आप कमेंट्स में बताइए कि वीडियो इतनी छोटी छोटी रखी जाए या जो एक क्वेश्चन पूछा गया उसको पूरा एक ही लेक्चर में बता जाए। कभी कभी वो आधा घंटे तक चला जाता है तो आप कहने लगते हो कि लेक्चर लंबा हो गया, तो इसलिए मैं यहाँ पर बंद कर रही हूँ। अगले लेक्चर में विशेषताएँ बताई जाएंगी। आपको लेक्चर छोटे चाहिए लंबे चाहिए आप कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर, फिर मैं उस हिसाब से आगे की स्ट्रेटजी बनाऊंगी आपके लिए। ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट लेक्चर में, और तब तक के लिए किसी नई विशेषताओं के साथ मिलते हैं। और तब तक के लिए अगर आपको लेक्चर अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहें साथ में, क्योंकि पेपर बहुत नज़दीक आने वाले हैं। जुलाई फर्स्ट वीक में पेपर होने की पूरी पूरी संभावना है, तो आप कंटिन्यू पढ़ते रहें। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में।